हेलो फ्रेंट्स मैं हुपरी और सागत करती हूँ आपका बेबी और मॉम लाइफ स्टाइल में फ्रेंट्स आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अगर आपके बच्चे को डाइरिया यानि की लूज मोशन की प्रॉब्लम हो गई है तो उसको कैसे ठीक किया जाए आपने अगर अपने डॉक्टर को दिखा लिया है इसके बाद भी आपके माइन में ये क्वेशन है कि अपने बच्चे को क्या खाने के लिए दिया जाए तो इस वीडियो से आपका ये डाउट दूर हो जाएगा क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ और सिर्फ यही ब प्रिंट्स, ORS क्यों दिया जाता है ,에게 बच्चे काम क्या है , आप ORS दे सकते हैं इसके साथ फ्रेस जूस भी बच्चों को बनाकर दे सकते हैं ORS अगर आप घर पर बना रहे हैं तो आपको कैसे बनाना है आपको बता देते हैं आपको एक लीटर पानी लेना है उसमें 6 चमच आप चीनी लीजिए और आधा चमच आप नमक का लीजिए और अच्छे से इसको उबाल दीजिए इसके बाद में थंडा होने के बाद में आप कप लिकट जरूर बच्चे को देना चाहिए इससे क्या होता है इससे बच्चे की बॉड़ी हाइडरेट होती है नेक्स चीज़ से बच्चे को बनाना दीजिए एक बनाना बच्चे को जरूर देना चाहिए एक पिंच सॉल्ट ले ले और थोड़ा सा आप लेमन जूस डाल द कई जगे तो यह आपको कैसे देना है आप क्या करें मुर्वुरा ले लिजे एक कटोरी और एक ग्लास पानी ले लिजे एक ग्लास पानी में मुर्मुरे को भिंगो दीजिए और 20-25 मिनट आप आदा गंटा भी रख सकते हैं भिंगो कर रख दीजिए इसके बाद में पानी को चान कर अलग कर लीजिए अब ये पानी आप अपने बच्चे को दिन में दो से तीन बार दीजिए इससे भी बच्चा की बॉड़ी जो होगी वो बहुत जल्दी रिकवर होती है और डाइरिया से निजात मिलती है नेक्स्ट है जिंजर यानी की एक चमच अद्रक के रस में आ खोड़ा सा आप चाहें तो जीरा पाउडर भी एट कर सकते हैं और इन सब को अच्छे से मिक्स करके दिन में दो से तीन बार आप अपने बच्चे को दीजिए ये सारी चीजे होम में ड्रेमेडी है और बहुत ज़दा फायदा करती है और इफेक्टिव भी होती है नेक्स् एक कब दाल लेना है और उसमें एक पिंच नमक डालना है ठीक है और नेव्ड़ गिलास पानी डालना है फ्रेंडस दाल को अच्छे से पका लीजिए और इससे आप दिन में एक से दो बार बच्चे को खाने के टाईम पर दे सकते हैं इसके बाद में आप बच्चे को दही दे सकते हैं जी हाँ फ्रेंड्स इस टाइम पर डॉक्टर जो होते हैं वो दूद को मना कर देते हैं तो आप बच्चे को दही दीजी दही बहुत जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है और ये पेट को भी ठंडा रखता है इसके साथ इसमें पाईज आने वाले जो वैक्टीरिया होते हैं वो दस्त को रोकने में हेल्प करते हैं क्योंकि बैक्टीरिया दस्त छुटकारा पाने में पाने के लिए जो लैक्टिक एसिड होता है वो उत्पन करता है और इंटेस्टाइन को एक सुरद छात्मक कवच प्रदान करता है डाइरिया के उपचार में चावल और ये रोकता है तो फ्रेंट्स ये दोनों चीजे बहुत ज़दा फायदे मंद होती हैं तो आप अपने बच्चे को खाने के रूप में ये भी दे सकते हैं तो फ्रेंट्स ये वीडियो आपके लिए कितना हेलफुल रहा प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा अच्छा लगा करें वीडियो तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करिए फ्रेंट्स शेयर कर दिया करिए आप अपने फ्रेंट्स और रिलेटिव के बीच में ताकि जो बच्चे हैं वो स्वस्त रहें हेल्थी रहें और अगर उनको कोई प्रॉब्लम हो गई है तो वो उससे जल्दी से जल्दी चुटकारा पा सकी है